पहला क्वेश्चन है, व्यापारिक स्तर पर किया जाने वाला विभिन्न प्रकार के फलों का उत्पादन कहलाता है। तो इसका सही आंसर होगा हार्टिकल्चर कहलाता है। अगला प्रश्न है, बागानी कृषि व्यापक है। तो इसका सही आंसर होगा कैलिफोर्निया में। अगला प्रश्न है, कुजवास कोयला क्षेत्र निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा रूस। अगला प्रश्न है, रूस बेसिन कोयला उत्पादक क्षेत्र किस देश में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा जर्मनी। अगला प्रश्न है, ढाका प्राचीन काल में किस लिए प्रसिद्ध था? तो इसका सही आंसर होगा मलमल। अगला प्रश्न है, ब्यूनस आयर्स निम्नलिखित में से किस लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर होगा डेयरी पदार्थ व मांस उत्पादन के लिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक औद्योगिकृत देश है? तो इसका सही आंसर होगा सिंगापुर। अगला प्रश्न है, आंतरिक जल यातायात हेतु सबसे उपयुक्त एवं महत्वपूर्ण नदी है? तो इसका सही आंसर होगा राइन। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की धुरी है? तो इसका सही आंसर होगा झुकी हुई। किसमें पृथ्वी के अलावा अन्य जीवन की संभावना है क्योंकि वहां का पर्यावरण जीवन के लिए बहुत अनुकूल है? तो इसका सही आंसर होगा मंगल। अगला प्रश्न है, सूर्य के गिर्द एक परिक्रमा के लिए निम्न में से कौन सा एक ग्रह अधिकतम समय लेता है? तो इसका सही आंसर होगा बृहस्पति। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तारा पृथ्वी के सर्वाधिक समीप है? तो इसका सही आंसर होगा सूर्य। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित ग्रहों में से किसके चारों ओर वलय है? तो इसका सही आंसर होगा शनि। शनि ग्रह के कितने उपग्रह हैं? तो इसका सही आंसर होगा इकसठ। अगला प्रश्न है, शनि ग्रह के चारों ओर पाए जाने वाले वलयों की संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर होगा दस। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस ग्रह के चारों ओर अस्पष्ट वलय है? तो इसका सही आंसर होगा शनि। अगला प्रश्न है, यूरेनस की खोज किसने की थी? तो इसका सही आंसर होगा हार्सेल। कौन सा ग्रह सर्वाधिक गैसों से घिरा हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा यूरेनस। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में आंतरिक जलमार्ग का सर्वाधिक विकास हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा यूरोप। अगला प्रश्न है, सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा शुक्र, क्योंकि शुक्र ग्रह में सर्वाधिक सबसे अधिक कार्बन डाइऑक्साइड गैस पाया जाता है, जिसकी वजह से उसका तापमान बढ़ जाता है। अगला प्रश्न है, भारत का प्रमाणिक समय किस स्थान से निश्चित किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा इलाहाबाद। अगला प्रश्न है, भूपृष्ठ का कितना प्रतिशत भाग अवसादी शैलों से ढका हुआ है? तो इसका सही आंसर होगा पचहत्तर प्रतिशत। अगला प्रश्न है, कोयला किस चट्टान में पाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा परतदार चट्टान। निम्नलिखित में से कौन रूपांतरित चट्टान नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा ग्रेनाइट। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कायांतरित सेल है? तो इसका सही आंसर होगा संगमरमर। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा नेपाल। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी पर्वत श्रृंखला विश्व में सबसे बड़ी है? तो इसका सही आंसर होगा एंडीज। अगला प्रश्न है, संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी है? तो इसका सही आंसर होगा किलायु। अगला प्रश्न है, कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा इक्वाडोर। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में नाइट्रोजन की प्रतिशत है? तो इसका सही आंसर होगा अठहत्तर प्रतिशत। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? तो इसका सही आंसर होगा आर्गन। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस मिलती है? तो इसका सही आंसर होगा नाइट्रोजन। लोयस पठार स्थित है तो इसका सही आंसर होगा चीन में। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के वायुमंडल का कितना प्रतिशत भाग 29 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा संतानवे प्रतिशत। अगला प्रश्न है, मेघ गर्जन वायुमंडल के किस परत में होता है? तो इसका सही आंसर होगा क्षोभ मंडल। सूर्य की तीव्र किरणों द्वारा झुलसने से वायुमंडल की कौन सी गैस हमारी रक्षा करती है? तो इसका सही आंसर होगा ओजोन। अगला प्रश्न है, शांत पेटी किस रेखा के दोनों ओर पाई जाती है? तो इसका सही आंसर होगा भूमध्य रेखा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ओजोन गैस। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा इक्वाडोर। निम्नलिखित में से कौन एक वलित पर्वत है? तो इसका सही आंसर होगा हिमालय। अगला प्रश्न है, पठारी क्षेत्रों में विश्व की कितनी प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है? तो इसका सही आंसर होगा नौ प्रतिशत। अगला प्रश्न है, भूकंप में धरातलीय तरंगें होती है तो इसका सही आंसर होगा एल तरंगें। अगला प्रश्न है, नवीनतम पर्वतमाला है तो इसका सही आंसर होगा यूराल। अगला प्रश्न है, हिमालय की उत्पत्ति किस भूसंतति से हुई है? हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्निति से हुई है? तो इसका सही आंसर होगा टेथिस। अगला प्रश्न है, विसुवियस ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा इटली। अगला प्रश्न है, माउंट एरेबस ज्वालामुखी निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा अंटार्कटिका। अगला प्रश्न है, वायुमंडल में सबसे अधिक ओजोन कहां पर केंद्रित है? तो इसका सही आंसर होगा स्ट्रेटोस्फेयर। अगला प्रश्न है, वह काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो भागों में बांटती है क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर होगा भूमध्य रेखा। अगला प्रश्न है, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? तो इसका सही आंसर होगा गोरे। अगला प्रश्न है, वह अक्षांश रेखा जिस पर सदैव दिन व रात की अवधि समान रहती है, तो इसका सही आंसर होगा भूमध्य रेखा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा देशांतर रेखा। निम्नलिखित में से किसे प्राथमिक चट्टानों की श्रेणी में रखा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा आग्नेय चट्टान। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के द्रव पदार्थों के घनीभूत हो जाने से बनी चट्टानों को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा आग्नेय चट्टान। अगला प्रश्न है, जो पठार चारों ओर से पर्वतमालाओं द्वारा घिरे होते हैं क्या कहलाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा अंतर पर्वतीय पठार। अगला प्रश्न है, धरातल के सर्वाधिक भाग पर निम्नलिखित में से किस चट्टान का विस्तार पाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा अवसादी चट्टान। अगला प्रश्न है, पेट्रोलियम किन चट्टानों में पाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा प्राचीन संस्तरित चट्टान। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की सतह से सबसे दूर वायुमंडलीय परत किस नाम से विदित है? तो इसका सही आंसर होगा आयन मंडल। अगला प्रश्न है, दीर्घ रेडियो तरंगें पृथ्वी के किस सतह से परावर्तित होती है? तो इसका सही आंसर होगा आयन मंडल। अगला प्रश्न है, संचार उपग्रह किस वायुमंडलीय स्तर में स्थित होते हैं? तो इसका सही आंसर होगा आयन मंडल। अगला प्रश्न है, वायुमंडल के किस भाग में जलवाष्प की कुल मात्रा का 90% भाग विद्यमान रहता है? तो इसका सही आंसर होगा क्षोभ मंडल।
अगला प्रश्न है, सामान्य वायुदाब पाया जाता है तो इसका सही आंसर होगा सागर तल पर। अगला प्रश्न है, विश्व के दो सबसे छोटे महाद्वीप हैं तो इसका सही आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया और यूरोप। अगला प्रश्न है, संप्राय मैदानों का निर्माण नदी के किस अवस्था में होता है? तो इसका सही आंसर होगा जीर्णावस्था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक में माल्टा अवस्थित है? तो इसका सही आंसर होगा भूमध्य सागर। अगला प्रश्न है, जावा और सुमात्रा द्वीप किस देश में है? तो इसका सही आंसर होगा इंडोनेशिया। अगला प्रश्न है, भारत एवं बांग्लादेश के मध्य विवाद किस द्वीप को लेकर है? तो इसका सही आंसर होगा न्यूमूर द्वीप। अगला प्रश्न है, चंद्रकार बालू के टीलों को कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा बरखान। अगला प्रश्न है, अल्जीरिया किस मरुस्थल के अंतर्गत स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा सहारा। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे गहरी खाई मेरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा प्रशांत महासागर। अगला प्रश्न है, द ग्रेट ओशन ट्रेड मार्ग किस महासागर से होकर गुजरता है? तो इसका सही आंसर होगा उत्तरी अटलांटिक महासागर। अगला प्रश्न है, सारगेस सागर अवस्थित है? तो इसका सही आंसर होगा उत्तरी अटलांटिक महासागर। वायुदाब में अचानक होने वाली कमी निम्न में से किसका सूचक होती है? तो इसका सही आंसर होगा तूफानी मौसम। अगला प्रश्न है, वायुमंडल का कौन सा भाग रसायन मंडल का एक भाग है? तो इसका सही आंसर होगा ओजोन मंडल। उच्च दाब क्षेत्र में भूमध्य सागर की ओर से चलने वाली पवनें होती है? तो इसका सही आंसर होगा व्यापारिक पवनें। अगला प्रश्न है, हवाई जहाज प्रायः किसमें उड़ते हैं? तो इसका सही आंसर होगा समताप मंडल। अगला प्रश्न है, वायुमंडल की सबसे निचली परत कहलाती है? तो इसका सही आंसर होगा क्षोभ मंडल। अगला प्रश्न है, चक्रवात की आकृति इसमें से किस प्रकार की होती है? तो इसका सही आंसर होगा अंडाकार। चक्रवात का शांत क्षेत्र क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर होगा चक्षु। है, रेशेदार दिखाई देने वाले मेघ को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा पक्षाभ। अगला प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है? तो इसका सही आंसर होगा मासीनाराम। अगला प्रश्न है, विश्व का सर्वाधिक शुष्क स्थल कौन है? तो इसका सही आंसर होगा आटाकामा। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी मीठे जल की झील है? तो इसका सही आंसर होगा सुपीरियर झील। अगला प्रश्न है, किस वायुमंडलीय परत को मौसमी परिवर्तन के छत के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा क्षोभ मंडल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? तो इसका सही आंसर होगा बेकाल झील। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है? तो इसका सही आंसर होगा एंजिल। अगला प्रश्न है, नियाग्रा प्रपात है? तो इसका सही आंसर होगा यूएसए में। अगला प्रश्न है, पृथ्वी से निकटतम दूरी पर स्थित ग्रह है? तो इसका सही आंसर होगा शुक्र। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस ग्रह को सुबह का तारा कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा शुक्र। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित ग्रहों में से किसे सौंदर्य का देवता कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा शुक्र। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक चमकने वाला ग्रह है? तो इसका सही आंसर होगा शुक्र। अगला प्रश्न है, सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर किस महीने में होती है? तो इसका सही आंसर होगा जुलाई। अगला प्रश्न है, सूर्य और पृथ्वी के मध्य अधिकतम दूरी होती है? तो इसका सही आंसर होगा चार जुलाई को। अगला प्रश्न है, सूर्य और पृथ्वी के मध्य न्यूनतम दूरी होती है? तो इसका सही आंसर होगा तीन जनवरी को। अगला प्रश्न है, पृथ्वी को उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा घूर्णन। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर सूर्य के मध्य सर्वाधिक दूरी किसके दौरान होती है? तो इसका सही आंसर होगा अपसौर। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने पहली बार कहा कि पृथ्वी गोल है? तो इसका सही आंसर होगा अरिस्टोटल। पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल है? तो इसका सही आंसर होगा मृत सागर। अगला प्रश्न है, रेगिस्तान में बादल अवक्षेप होकर क्यों नहीं बरसते? तो इसका सही आंसर होगा कम आर्द्रता के कारण। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश अंगुली नुमा झीलों के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर होगा यूएसए। अगला प्रश्न है, मानचित्र में वे रेखाएं जहां दाब सम होती है क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर होगा समदाब रेखाएं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक भू आवेष्टित देश है? तो इसका सही आंसर होगा युगांडा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन एक स्थल रुद्र देश है? तो इसका सही आंसर होगा तजाकिस्तान।
अगला प्रश्न है, दक्षिण पूर्व एशिया का स्थल अवरुद्ध देश है? तो इसका सही आंसर होगा थाईलैंड। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में कौन सा एक स्थल रुद्र देश है? तो इसका सही आंसर होगा गेबोन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में कौन सा एक स्थल रुद्र देश नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा म्यांमार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में कौन सा एक स्थल रुद्र है? तो इसका सही आंसर होगा पेरू। अगला प्रश्न है, मसवा बंदरगाह किस देश में अवस्थित है? तो इसका सही आंसर होगा इरिट्रिया। अफ्रीका के रूम सागरीय तट पर कौन सा बंदरगाह है? तो इसका सही आंसर होगा सिकंदरिया। अगला प्रश्न है, कौन सा बंदरगाह यूरोप फोर्ट के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा रोटरडम। अगला प्रश्न है, विश्व का सर्वाधिक लवणीय झील है? तो इसका सही आंसर होगा वान झील। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित नौकायान झील है? तो इसका सही आंसर होगा टीटीकाका झील। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे बड़ी खारे जल की झील है? तो इसका सही आंसर होगा कैस्पियन सागर। अगला प्रश्न है, अरल सागर झील किस देश में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा कजाकिस्तान। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन विश्व की सबसे बड़ी झील है? तो इसका सही आंसर होगा कैस्पियन सागर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा फिनलैंड। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस देश में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा वेनेजुएला। अगला प्रश्न है, एंजिल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा कोरोनी। अगला प्रश्न है, वयोमा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा जेर। स्वेज नहर का निर्माण कब प्रारंभ हुआ? तो इसका सही आंसर होगा अठारह सौ चौवन ईस्वी। अगला प्रश्न है, कौन सी नहर बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर से मिलती है? तो इसका सही आंसर होगा कील नहर। क्रा नहर निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा थाईलैंड। विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर है? तो इसका सही आंसर होगा स्वेज नहर। निम्नलिखित में से किस एक की सीमा कैस्पियन सागर से नहीं लगी है? तो इसका सही आंसर होगा आर्मेनिया। निम्नलिखित में कौन सी एक झील तंजानिया और युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? तो इसका सही आंसर होगा विक्टोरिया।
विश्व की सर्वाधिक खारे जल की झील वान झील किस देश में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा तुर्की। स्वेज नहर की लंबाई कितनी है? तो इसका सही आंसर होगा एक सौ अड़सठ किलोमीटर। स्वेज नहर कब बनकर तैयार हुआ? तो इसका सही आंसर होगा अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी। अगला प्रश्न है, किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा अंटार्कटिका। किस महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा यूरोप। निम्नलिखित में किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा एशिया। प्रगामी तरंग सिद्धांत निम्नलिखित में से किसकी उत्पत्ति की व्याख्या करता है? तो इसका सही आंसर होगा ज्वार भाटा। ज्वार भाटा के उत्पत्ति के संबंध में प्रगामी तरंग सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो इसका सही आंसर होगा विलियम वेवेल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा शहर नीली और सफेद नील के संगम पर स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा खार्तूम। फ्रांस का बोर्डो बंदरगाह किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा गेरून। सीन नदी किस नगर से होकर बहती है? तो इसका सही आंसर होगा पेरिस। निम्नलिखित में कौन सा नगर किसी नदी के तट पर स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा इस्तांबुल। नर्मदा और तापी प्रकार के डेल्टा का निर्माण करती है तो इसका सही आंसर होगा ज्वारनदमुखी डेल्टा। एक समान समय पर तूफान आने वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर होगा आइसोब्रांट। अगला प्रश्न है, सूर्य तप के समान अवधि वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर होगा आइसोहेल। निम्नलिखित में कौन एक भू आवेष्टित देश है? तो इसका सही आंसर होगा बोलीविया। निम्नलिखित में कौन सा एक द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है तो इसका सही आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। अगला प्रश्न है, प्रति चक्रवात की आकृति सामान्यतः होती है तो इसका सही आंसर होगा गोलाकार। लोयस का पठार है तो इसका सही आंसर होगा पवनकृत।
विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत हिस्सा मैदानों में निवास करता है? तो इसका सही आंसर होगा नब्बे प्रतिशत। अगला प्रश्न है, ड्रेकेन्सबर्ग पर्वत है, तो इसका सही आंसर होगा दक्षिण अफ्रीका में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश में लोयस के मैदान नहीं पाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा कंबोडिया। स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर पठार का विस्तार पाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा तैतीस प्रतिशत। यूरेनस के कितने उपग्रह हैं? तो इसका सही आंसर होगा सत्ताईस। अगला प्रश्न है, सौर मंडल का बाह्यतम ग्रह कौन सा है? तो इसका सही आंसर होगा नेपच्यून। अगला प्रश्न है, कौन सा खगोलीय पिंड रात की रानी कहलाता है? तो इसका सही आंसर होगा चंद्रमा। शांत समुद्र और तूफानों का महासागर निम्न में कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा चंद्रमा। अगला प्रश्न है, सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी कहाँ पर है? तो इसका सही आंसर होगा चंद्रमा पर। अगला प्रश्न है, कौन सा ग्रह हरे प्रकाश को उत्सर्जित करता है? तो इसका सही आंसर होगा वरुण। निम्नलिखित में कौन से ग्रह के सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह अथवा चंद्र हैं? तो इसका सही आंसर होगा शनि। अगला प्रश्न है, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है? तो इसका सही आंसर होगा 22 दिसंबर को। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की जुड़वा बहन कहे जाने वाले ग्रह का नाम है? तो इसका सही आंसर होगा शुक्र। पृथ्वी के केंद्र में पाया जाने वाला चुंबकीय पदार्थ है? तो इसका सही आंसर होगा निकेल।